Hello friend, welcome to my channel. इस design को बनाने के लिए फ्रेंड एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की फ्रेंड चौड़ाई पाँच इंच है और कपड़े की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। कपड़े को एक बराबर करते हुए इसे एक बार और फोल्ड करेंगे। फिर हमें फ्रेंड इसे फोल्ड करना है तो यहाँ से हम हाफ फोल्ड करेंगे, फिर यहाँ से एक बार और फोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड हमारे कपड़े की चौड़ाई पाँच इंच थी, तो अब हमें पाँच इंच के बीच में आधे पे टिक लगाना है, तो ढाई इंच पे हम टिक लगा देंगे। दोनों साइड में हमारा ढाई ढाई इंच हो जाएगा। अब इसके बगल में फ्रेंड हमें आधे आधे इंच पे टिक लगा देना है। जहाँ पे हमने ढाई इंच का टिक लगाया उसके बगल में आधे आधे इंच पे टिक लगाने के बाद हम ऐसे तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। दूसरे साइड में भी हम तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ से हमें ऐसे तिरछी में कट करना है। दूसरे साइड में भी हम तिरछी में कट करेंगे। तो फ्रेंड हमारे design की कटिंग कुछ इस तरीके से हुई है। ये देखिए, बर्फ़ी कटिंग में हमारा design का कटिंग हुआ है। अब फ्रेंड हमें एक लंबा सा चौड़ा सा बिल्कुल इसी साइज का दूसरे कलर का कपड़ा लेना है। अब इस कपड़े पे हम इस वाले design को लगा देंगे। ऐसे इसके ऊपर हमें ऐसे लगाना है और जिस शेप में फ्रेंड हमारा design का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। और फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोनों साइड में फ्रेंड बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हमें सिलाई चला लेना है। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। तो ये देखिए फ्रेंड इस तरीके से हमने इसके ऊपर सिलाई चला ली है। सिलाई चलाने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में फ्रेंड हमारा ऊपर वाला design है बिल्कुल उसी शेप में हमें दूसरे वाले कपड़े की कटिंग करनी है। इसकी कटिंग करने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हम कोने-कोने के साइड में छोटे-छोटे कट दे देंगे, जिससे हमारा कपड़ा आसानी से फोल्ड हो जाएगा।
दोनों साइड में फ्रेंड कोने की साइड में हमने ऐसे छोटे छोटे कट दे दी हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, कपड़े को हमें बीच में से कट करना है। केवल एक कपड़े को कट करना है, हमारा डबल ये कपड़ा है तो हमें ऊपर वाले कपड़े की कटिंग करनी है, नीचे वाले कपड़े की कटिंग नहीं करनी है। तो फ्रेंड हमने कपड़े की कटिंग कर ली है। कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें सारे design को अच्छे से फोल्ड करके सीधा कर लेना है। design को अच्छे से सीधा करने के बाद फ्रेंड आपको इसे इस्त्री कर लेना है। इस्त्री करने पे आपका design परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने design को इस्त्री कर लिया है और हमारा design परफेक्ट शेप में बैठ गया है। ये देखिए ऐसे ही आपको भी बैठा लेना है। अब हम इसकी design बनाएंगे। तो यहाँ से हमें ऐसे इसे फोल्ड करना है, अच्छे से बराबर में यहाँ पे लेंगे। ये देखिए ऐसे जितना फोल्ड करेंगे उतना नीचे की साइड में भी फोल्ड होना चाहिए। यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड ऐसे फोल्ड करना है आपको। दोनों साइड का फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक बराबर होना चाहिए। जैसा कि यहाँ पे देखिए हम इस साइड में फोल्ड कर रहे हैं तो दूसरे साइड के कपड़े के बराबर हमें फोल्ड करना है, जो कि हमारा design इस तरीके से परफेक्ट बनेगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे।
कपड़े की चौड़ाई फ्रेंड हमारे design की चौड़ाई से हल्का सा बस बड़ा होना चाहिए। अब design के इसके ऊपर लगाएंगे और design के किनारे के साइड में design के हल्का सा ऊपर हम सिलाई चलाएंगे। एकदम design के ऊपर आपको सिलाई चलाना है, लेकिन एकदम हल्का सा किनारे के साइड में आपको चलाना है सिलाई। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम दोनों साइड में सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने design के किनारे के साइड में हल्का सा सिलाई चलाई है। अब फ्रेंड हम लेस लेंगे। लेस को फ्रेंड हमें यहाँ पे लगाना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हम दूसरे साइड में भी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड किनारे के साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेना है। तो हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े को हमें नीचे की साइड से यहाँ से फोल्ड करना है और इसके ऊपर ऐसे लगाना है और एक बराबर में हम सीधी सिलाई चला लेंगे। लेकिन फ्रेंड आप इस design को सूट के दामन में भी बना सकते हैं और trouser में भी बना सकते हैं और गले में भी बना सकते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड इस design को आप कई तरीके से यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड अब हमें design को उल्टा कर लेना है। design को उल्टा करने के बाद दो इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को फोल्ड करके हमें design के किनारे की साइड में यहाँ पे लगाना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद design को सीधा कर लेंगे। अब हम यहाँ से कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड्स इसके ऊपर सीधी सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक बराबर होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है और हमारा design भी, लेकिन इस design को और भी सुंदर बना सकते हैं केवल एक स्टेप को फॉलो करके। फ्रेंड इस design के बीच में हम यहाँ पे मोती लगा देंगे। तो फ्रेंड ये देखिए हमारा design और भी सुंदर बन गया।